Hello viewers, welcome to my channel R ideas. आज की वीडियो में मैं आपको पैंट के डिज़ाइन बताऊंगी। तो यहाँ मैंने अपनी पैंट की लेंथ जो है थर्टी सेवन इंचेस तैयार रखनी है, तो बट मैं यहाँ थर्टी सिक्स इंचेस लूँगी लेंथ, क्योंकि एक इंच जो है हम वो डिज़ाइनिंग से कवर कर लेंगे अपना। तो अगर आप मेरी इस पैंट की कटिंग देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। यहाँ मैंने ये अपनी पैंट को हाफ स्टिच करा है, अपना आसन जोड़ रखा है और ऊपर से नेफा फोल्ड करके आपको दिखा रही हूँ। तो यहाँ मैंने अपनी मोहरी जो है तैयार सेवन रखनी है। तो मैं यहाँ पे इस टाइम बुकरम ले लेती हूँ अपने। ये बुकरम पे हम डिज़ाइन बनाएंगे, जिसकी चौड़ाई हम अपनी मोहरी के हिसाब से ही रखेंगे। जितनी हमारी मोहरी होगी उतनी इसकी चौड़ाई होगी। ये देख लीजिए, इतनी ही उसकी चौड़ाई है, डबल फोल्ड करके। और इसकी लंबाई हम एट इंचेस रखेंगे इस तरीके से। अब हम इसे बुकरम को इस तरीके से रखना है ऊपर से फोल्ड करते हुए। यहाँ से हमें आधा इंच मतलब सवा इंच छोड़ के निशान लगा लेना है और इसकी जो हमें चौड़ाई लेनी है वो छः इंचेस पे लगानी है इस तरीके से। देख लीजिए आप, छः इंचेस पे हमने लगा ली और ये हमारे पास डेढ़ इंच बचा, तो हम यहाँ से स्ट्रेट कर देंगे। ये देखें, यहाँ से हमने स्ट्रेट कर दिया है। अब यहाँ से हम अपना डिज़ाइनिंग का कर्व दे लेंगे, एक कर्व शेप में एक डिज़ाइन बना लेंगे। आप इस डिज़ाइन को किसी भी स्टाइल में बना सकते हैं, मतलब कोई और डिज़ाइन भी दे सकते हैं। ये डिज़ाइन आप शलवार पे भी बना सकते हैं, अपने पैंट पे भी बना सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है, आप जिस हिसाब से बनाना चाहते हैं, जो सा भी इसके अंदर डिज़ाइन देना चाहते हैं। लेकिन मैं बहुत सिंपल सा डिज़ाइन दे रही हूँ। मैंने एक कर्व शेप में एक डिज़ाइन लाइन ड्रॉ कर ली है। ये देख लीजिए, इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर लेनी है अपनी। तो यहाँ हमने अपनी लाइन ड्रॉ कर ली है और इसको हम यहाँ पिन से अटैच कर देंगे ताकि ये हिले नहीं। यहाँ हमने दो पिन लगा दिए हैं और अब इस लाइन पे हम कटिंग कर देंगे। ये देख लीजिए, इसकी इस तरीके से हमें कटिंग करनी है। ये देखें, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ इस तरीके से आपको इसकी कटिंग करनी है। अब ये हमें फेंकना नहीं है, ये भी हमारे काम ही आएगा, वेस्ट नहीं है ये। बाद में इसकी डिज़ाइनिंग इसके अंदर ही लग जाएगी। और यहाँ से अब हम क्या करेंगे, इसमें से एक एक, तो यहाँ से अब हमें एक एक इंच की दूरी पे एक निशान लगा लेना है। इस तरीके से देखिए, बिल्कुल शेप में निशान लगा लेना है एक एक इंच की दूरी पे ही। और अब इसको हम पिन से अटैच करके कटिंग कर देंगे इसकी भी। ये देख लीजिए किस तरीके से कटिंग करनी है आपको, इस तरीके से बिल्कुल कटिंग कर लेनी है। ये देख लीजिए, इस तरीके से हमें इसकी कटिंग करनी है।
अब ये देखें, ये कुछ इस तरीके से शेप में आ जाएगा। ये देखिए, इस तरीके से शेप में आ गया ये। अब हमें अपने दूसरे पैर का पांचा निकालने के लिए आ, हम ज़्यादा इस तरीके से ऊपर वाले वही डिज़ाइनिंग को रखकर उसी बुकरम को रख के उस पर बस निशान लगा लेना है। इसमें आपको ज़्यादा कुछ खुद से ड्रॉ नहीं करनी पड़ेगी, इजीली कट हो जाएगा दूसरा वाला पांचा। इसी तरह आपको इससे लाइन टू लाइन मिला लेनी है और कट कर देना है बस उसको। ये देखें, इसे कट कर दे तो इसे हम कट कर देंगे। अब यहाँ पे हमने एक कपड़े पे दोनों चीज़ें पेस्ट करके रख ली हैं, इस तरीके से पेस्ट कर लेनी है। ये देख लीजिए। और यहाँ से हमें हम फोल्ड कर देंगे, जिस तरीके से हम गला वगैरह की जो फोल्डिंग करते हैं, अपना गला बनाते हैं, उस तरीके से बिल्कुल फोल्ड कर देंगे। ये हमने दो कपड़े इस तरीके से कट कर लिए हैं, एक ऐसा इस सेम इसी साइज़ का कपड़ा कट कर लिया है। अब यहाँ हमने इसके चारों तरफ सिलाई लगा ली है, मतलब दोनों तरफ हमने सिलाई लगा ली है। अब इसको हमें इस तरीके से अपनी पैंट पे रखना है। ये देख लीजिए आप, बिल्कुल सेंटर में रखना है। जिस तरीके से हम अपना गला ज्वाइन करते हैं ना, उस तरीके से ही सेम हमें इस पे सिलाई लगानी है। इस तरीके से सेंटर में रखकर यहाँ पे इसके किनारे किनारे पे सिलाइयाँ लगा देनी है अपनी। मैं सिलाइयाँ लगा के आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ देखें, हमने सिलाई लगा ली है इस तरीके से। और अब हम यहाँ पे अपना कट दे देंगे। जिस तरीके से हम अपने गले में देते हैं सेम उसी तरह से हमें यहाँ पे कट दे देने हैं। ये देख लीजिए। अब इसे इस तरीके से फोल्ड कर देना है। ये देखें, इस तरीके से हमें फोल्ड कर देना है इसको। और अब इसको इस तरीके से देखिए, ये डिज़ाइनिंग जो है इस तरीके से आएगी यहाँ पे। देख लीजिए आप, इस तरीके से आपकी यहाँ डिज़ाइनिंग आ जाएगी। और लेस ये जो है इस तरीके से लगेगी यहाँ पे। वो आपकी मर्ज़ी, आप लेस लगाएं या ना लगाएं, अपने हिसाब से डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। बट मुझे थोड़ी अच्छी लग रही थी तो मैंने लगा दी, लगा दूंगी मतलब। तो अब हम इस पे डिज़ाइनिंग करेंगे अपनी एंकर के थ्रेड से डिज़ाइनिंग करेंगे। मतलब लंबे, ये मेरे पास एंकर का थ्रेड है, इसे आप बॉबिन में भर के नीचे डब्बी में, तो उससे हमें डिज़ाइनिंग करनी है। हम लंबी लंबी इस तरीके से लाइन लगा देंगे। देखें, मैं आपको अभी दिखाऊंगी। तो यहाँ हमने लेस वेस लगा के तैयार कर लिया है। ये लेस इस तरीके से आएगी आपकी, ये देखिए।
इस तरीके से आएगी और यहाँ पे हम डिज़ाइनिंग कर देंगे अपनी। तो इस तरीके से आपको ये देखें, इस तरीके से आपको अपना धागा उल्टी साइड पे चलाना है ताकि नीचे वो डिज़ाइनिंग आए। इस तरीके से जैसे मैं चला रही हूँ, आपको नीचे अपनी डब्बी में भर लेना है उसको बॉबिन में और बुकरम की साइड वाली बुकरम वाली साइड पे चलाना है। देखें इस तरीके से सिलाइयाँ लगाते रहनी है। अगर आप लाइनें भी यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं ताकि आपको कोई परेशानी ना हो, लाइनें सीधी आए एकदम। ये देखें इस तरीके से इसका डिज़ाइन आ जाएगा। ये देख लीजिए आप, ये हमारा डिज़ाइन बनके तैयार हो चुका है यहाँ पे। अब इसको ये देखें इस तरीके से हम इस पे लगा देंगे इसको। ये देख लीजिए आप, हम इस तरीके से इस पे लगा देंगे और यहाँ से हम बारीक बारीक अपने जो इसमें सिलाइयाँ कर देंगे। तो हम, ये हमारा उसी नाप का कपड़ा है, इस कपड़े को बिल्कुल इस तरीके से रखना है और इसकी सिर्फ एक साइड पे सिलाई लगा देनी है। यहाँ पे नीचे की साइड पे देखें, इस साइड सिर्फ सिलाई लगानी है हमें। और मैं आपको सिलाई लगा के दिखा देती हूँ। तो ये सिलाई लगा के देखें कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये देखें हमने सिलाई लगा के उल्टा कर लिया, इस तरीके से दिखेगा। अब यहाँ साइडों में सिलाई लगा देनी है, ऊपर से ही लगा देनी है इसके सिलाई साइड से। और ये देखें ये रेडी हो चुका है हमारा खूबसूरत सा पैंचा। अगर मेरी वीडियो आपको थोड़ी भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you.